जैसे कि कल हमने सीखा था तो उसी का पार्ट टू है आज। तो हम यहाँ पर आप देख रहे हैं झार। तो देखिए सी जेड ए आर जिसे झार पढ़ा जाता है, इसी तरीके से टी जेड ए आर यानी कि झार, टी एस ए आर यानी कि झार, तीनों को ही झार पढ़ा जाता है। और आप देख लीजिए स्टार्टिंग में सी है पर फिर भी इसे सिर्फ जेड को झा पढ़ा जा रहा है, आर को रा पढ़ा जा रहा है। इसी तरीके से यहाँ पर देखिए स्टार्टिंग में टी है, यहाँ पर टी को नहीं पढ़ा जा रहा है, जेड को झा पढ़ा जा रहा है। और देखिए इसका कोई रूल्स तो नहीं है, बट हाँ आपने इसको याद रखिएगा, बस लास्ट में जो ए आर है उसको अर पढ़ते हैं और स्टार्टिंग में जो है ये अलग तरीके से दिया जाता है। कुछ कुछ ऐसी वर्ड मीनिंग होते हैं जिनका कोई रूल्स नहीं होते, बस उसको इस तरीके से पढ़ा जाता है। ये एक ही रूल्स होता है कि हाँ इसको इसी तरीके से पढ़ना है। तो आपको समझ में आ गया कि झार कहीं भी ये तीनों कहीं भी लिखे होंगे तो आपको इसे झार पढ़ना है।
सभी वीडियो देखना चाहते हैं तो सर्च कीजिए यूट्यूब पे Aao Sikhe Aj, जैसे कि आप देख रहे हैं Aao Sikhe Aj जैसे आप सर्च करेंगे यूट्यूब पे हमारा चैनल सबसे ऊपर आ जाएगा, जिससे आपको कोई परेशानी नहीं होगी। आप किसी भी वीडियो को आसानी से देख सकते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि हमारा चैनल आ चुका है, इस तरीके से आएगा जिसमें रेड कलर का बटन होगा जिसको आपको टच करना है और उसके बाद एक घंटी बनी हुई आएगी जिसको टच करने के बाद आपको सभी वीडियो हमारी मिल जाएगी और आप आसानी से इंग्लिश सीख सकते हैं। कोई भी
देखिए क्रैप, ये मैंने कल भी करा दिया था क्रैप वाला, बट कोई नहीं, दोबारा कर लेते हैं, फिर उसके आगे का देखते हैं। सी आर ए यानी कि क्रे हो गया, पी ई यानी कि पी ई में लास्ट वाले पी ई को नहीं पढ़ रहे हैं तो क्रैप, दोनों तरीके से देख रहे हैं आप क्रैप किस तरीके से लिखा हुआ है। और सी आर ई को भी ए, ई को भी यहाँ पर ए पढ़ते हैं और ए को भी ए पढ़ते हैं। अगर एक वर्ड छोड़ के अगर ई होता है तो इन दोनों को ही ए पढ़ा जाता है। ठीक है बच्चों, चलिए अब आगे देख लेते हैं। देखिए फुलनेस, तो एफ यू एल हो या फिर एफ यू डबल एल हो, आपको फुल ही पढ़ना है। ठीक है, दूसरा है नेस, जिसे नेस पढ़ा जाता है, बट अगर ये साथ में होता है तो इसे नस पढ़ा जाता है। ठीक है, फुलनेस। ठीक है, आप इसे नेस भी पढ़ सकते हैं क्योंकि ये अगर आप नेस पढ़ते हैं तो वो भी सही माना जाएगा, वो गलत नहीं माना जाएगा। चलिए अब आगे देख लेते हैं। डेक्स्ट्रस यानी कि यहाँ पर आप देख रहे हैं डी को डा पढ़े, ई को ए पढ़े, एक्स को क्या पढ़ा जाता है, श पढ़ा जाता है। ये चीज़ याद रखिएगा। टी को टा पढ़ते हैं। आर को यहाँ पर देखिए टी के नीचे जो मात्रा है वहाँ पर आर को रा पढ़ा जा रहा है। ओ यू एस को अस पढ़ा जाता है। क्या पढ़ा जाता है, अस, क्योंकि अस जो है वो छोटा आ है तो उसमें आ लिखा हुआ नहीं है, बट आपको अस पढ़ना है। ठीक है, दूसरा वाला आप देख रहे हैं इसी तरीके से है, बस इसमें क्या है, इसमें टी आर ओ आ रहा है और दूसरे वाले में टी ई आर आ रहा है। ठीक है, तो अगर कहीं भी दोनों लिखे होंगे तो आपको इसी तरीके से पढ़ना है। चलिए अब आगे देख लेते हैं।
आप देखिए डेपो और डेडिकेट। डेपो में आप देख रहे हैं टी को नहीं पढ़ा जा रहा है। अब आप लोग सोच रहे होंगे कि ओ टी में टी को क्यों नहीं पढ़ा जाता, पर इसमें डेपो में ये स्पेशल ऐसा है जिसमें टी को नहीं पढ़ा जाता, तो आपको ये याद रखना है। डेडिकेट में आप देख रहे हैं डी को डा पढ़े, ई को ए पढ़े, एस को शा पढ़े, आई को ई पढ़े हैं और डबल सी को का पढ़ रहे हैं, ए को ए पढ़े क्योंकि एक वर्ड छोड़ के ई है तो ए को ए पढ़ा जाता है, टी को टा पढ़े, ई डी को इट पढ़ते हैं। ठीक है बच्चों, चलिए अब आगे देख लेते हैं। रूल्स होते हैं जो आपको याद नहीं होते, इसलिए मैं बीच में थोड़े रूल्स भी समझा देती हूँ ताकि आप याद रख सकें। ई डब्ल्यू को यू और ऊ दोनों पढ़ा जाता है, जैसे कि म्यू हो गया, प्यू हो गया। ठीक है, तो कहीं भी ई डब्ल्यू होगा तो उसको यू भी पढ़ा जा सकता है और ऊ भी पढ़ा जा सकता है। वैसे ज़्यादातर मैंने देखा है तो ई डब्ल्यू को यू ही पढ़ा जाता है, ऊ बहुत ही कम होते हैं जिसमें पढ़ा जाता है। ठीक है, तो अगर आप इसको देखना चाहते हैं यानी कि सही से सीखना चाहते हैं इसके बारे में, तो मैंने इसके ऊपर एक वीडियो भी अपलोड की है, आप उसमें देख सकते हैं, अच्छे से समझ सकते हैं। ठीक है, चलिए अब आगे देख लेते हैं कि जैसे कि एस एम है तो इसे सम पढ़ रहे हैं, तो कहीं भी जैसे एस एम हो या टी एम हो कुछ भी हो, अगर उनके बीच में कोई मात्रा ना हो तो जो पहले वाला होता है उसको आधा पढ़ा जाता है। जैसे कि एस को श पढ़े आधा, अगर टी होता उसके बाद एम होता तो भी टी को आधा टा पढ़ा जाता है। ठीक है बच्चों, चलिए अब आगे देख लेते हैं कि ए वाई को ए पढ़ा जाता है, कहीं भी ए वाई होगा तो आपको उसे ए पढ़ना है। आप देखिए ओके में आप देख रहे हैं ओ को ओ पढ़ा जाता है जब वो शुरू में होता है, और के को हम का पढ़े यानी कि ओ के। अब के क्यों पढ़े, क्योंकि ए वाई को ए की मात्रा पढ़े तो का पे एक मात्रा हो गया ना ओके। इसी तरीके से ट्रे में देखिए, स्ले में देखिए, ए वाई को ए पढ़ा जा रहा है। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया ना आप लोगों को। चलिए अब आगे देख लेते हैं। देखिए ई वाई को ई भी पढ़ा जाता है और ए भी पढ़ा जाता है, जैसे कि बॉकी, होकी, पर ज़्यादातर ई वाई को ई पढ़ा जाता है, ए बहुत ही कम ऐसी वर्ड मीनिंग होती है जिसमें ए पढ़ा जाता है। पर फिर भी मैं आपको बता देती हूँ क्योंकि कल को ऐसा ना हो कहीं ए पढ़ा जा रहा है और आप बोले कि आपने तो ई बताया था, तो इसलिए मैं आपको दोनों चीज़ें बता रही हूँ। ठीक है, जैसे कि बॉगी में आप देख रहे हैं ई वाई लास्ट में है तो जी को गा पढ़ रहे हैं, अगर जी के बाद ई होता है, वैसे ज़्यादातर जी को अगर ई होता है जी के बाद तो जा पढ़ते हैं, बट यहाँ पर जो ई है वो ई नहीं है अकेला, उसके साथ वाई है जो कि ई वाई दोनों मिलके मात्रा बनने हैं, तो यहाँ पर आपको जी को गा पढ़ना है। ठीक है, अब आगे देख लेते हैं कि ई वाई को ए भी पढ़ते हैं, जैसे कि मैंने आपको बताया। तो जैसे कि आप देख रहे हैं कन्वे में लास्ट में ई वाई है तो वी को वा पढ़ते हैं और ई वाई को ए, जैसे कि मैंने बताया कुछ में ई वाई को ए भी पढ़ा जाता है। सर्वे में भी आप देख रहे हैं ई वाई को ए पढ़ा जा रहा है। तो अगर आप चाहते हैं कि ई वाई पे मैं एक अलग वीडियो बनाऊं जिसमें आपको समझ में आ सके कि ई कहाँ पर लिख, ई कहाँ पर पढ़ना है और ए कहाँ पर पढ़ना है, तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। चलिए अब आगे देख लेते हैं।
ओ वाई को ओ ही पढ़ा जाता है, तो कहीं भी ओ वाई साथ में होगा तो आपको उसको ओ ही पढ़ना है। जैसे कि एम्प्लॉय में आप देख रहे हैं एल को क्या पढ़ रहे हैं, ला पढ़ रहे हैं, और ओ वाई को ओ ही पढ़ रहे हैं। जैसे कि लो, ला पे कहना लो ई। इसी तरीके से प्लॉय यानी कि पी को पा पढ़ रहे हैं, एल को ला पढ़ रहे हैं और ओ वाई को ओ यानी कि ला पे हो गया तो लो हो गया, और ई भी पढ़ रहे हैं तो ली, सॉरी ई, तो क्या हो गया प्लॉय। इसी तरीके से एम्प्लॉय में अगर कहीं भी ई स्टार्टिंग में होता है ना तो आपको उसको ई को ई पढ़ना है, ठीक है बच्चों। और एम को आधा माँ इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि उसके बाद कोई मात्रा नहीं है। तो मैंने बताया था कहीं भी अगर इस तरीके से होगा मात्रा नहीं होगी तो आपको उसको आधा पढ़ना है। चलिए अब आगे देख लेते हैं कि ई डब्ल्यू को यू और ऊ दोनों पढ़ा जाता है, बस ज़्यादातर ई डब्ल्यू को यू पढ़ा जाता है, ठीक है बच्चों। जैसे कि फ्यू में आप देख रहे हैं, न्यू में आप देख रहे हैं, ई डब्ल्यू को क्या पढ़ रहे हैं हम, यू पढ़ रहे हैं। अगर आप चाहते हैं कि ऊ कहाँ पर अच्छे से समझना तो आप हमारी वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने बहुत अच्छे से समझा रखा है। तो अभी मैं ज़्यादा इसको नहीं समझा पाऊँगी क्योंकि अभी एक टॉपिक पे नहीं है वीडियो, पूरी साफ सब टॉपिक पे मैं बता रही हूँ। तो चलिए अब आगे देख लेते हैं कि ए को आ पढ़ते हैं, यानी कि आपको पता ही है कि ए को आ भी पढ़ते हैं और ए भी पढ़ते हैं, पर फिर भी मैं एक बार आपको इस वीडियो में भी समझा देती हूँ क्योंकि धीरे धीरे याद होता रहता है जब हम थोड़ा थोड़ा समझते हैं। तो देखिए ए के बाद अगर एन आएगा तो ए को आपको आ पढ़ना है, ए के बाद अगर एल होगा तो भी आपको ए को आ पढ़ना है, ए के बाद आर होगा तो भी आपको ए को आ पढ़ना है। आ कैसे पढ़ना है, अ र। मान लीजिए ए आर साथ में है तो आपको उसको आर पढ़ना है, ए एल साथ में है तो उसको आपको अल पढ़ना है, ए एन साथ में है उसको आपको अन पढ़ना है। इसी तरीके से ए के बाद एन टी होगा तो भी आपको ए को आ पढ़ना है, यानी कि अंट। अब मान लीजिए ए के बाद ए एन सी ई होगा तो भी आपको ए को आ पढ़, अंश हो गया, ठीक है बच्चों। पीलर में आप देख रहे हैं लास्ट में ए आ रहे हैं, तो मैंने क्या बोला था उसे आर पढ़ेंगे, जिसकी पी को पा पढ़े हैं, आई को ई पढ़ रहे हैं, डबल एल को ल पढ़ रहे हैं और ए आर को आर, यानी कि पी ल र रेगुलर। इसमें भी आप देख रहे हैं रेगुलर में भी ए आर है तो उसको हम आर पढ़ रहे हैं। नॉर्मल यानी कि नॉर्मल में भी ए एल है तो उसको हम अल पढ़ रहे हैं ए एल को, तो नॉर्मल हो गया, ठीक है बच्चों। जान लेते हैं कि ए को ए कहाँ पर पढ़ते हैं, ठीक है। यहाँ पर देखिए ए को ए कहाँ पर पढ़ा जाता है। अब जैसे कि आप देख रहे हैं मेल, मेल में आप देख रहे हैं एम है, उसके बाद ए है। अब जैसे कि उसके बाद ए दिख रहा है तो ए के बाद एल है और फिर ई है। तो मान लीजिए कहीं पर भी ए के बाद एल की जगह एम हो, पी हो, क्यू हो, मात्रा को छोड़ के कुछ भी हो और उसके बाद अगर ई होगा तो आपको ए को ए पढ़ना है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर समझ में आ गया कि ए को ए का पढ़ना है जब उसका एक वर्ड छोड़ के अगर ई आ रहा है तो आपको ए को ए पढ़ना है। जैसे कि गेट हो गया,
मैट हो गया, इनों में आप देख रहे हैं ए को ए पढ़ा जा रहा है। ठीक है बच्चों, चलिए अब आगे सीख लेते हैं। देखिए ए अ कहाँ पर पढ़ा जाता है? देखिए मान लीजिए ए आर साथ में होगा, जैसे कि मैंने बोला कि ए आर साथ में होता है तो उसे अ ए पढ़ा जाता है, यानी कि अ ए पढ़ा जाएगा। बट ए आर है तो ए आर पढ़ा जाएगा। क्या पढ़ा जाएगा? ए आर, क्योंकि हम देखिए ए को ही अ, ए और अ पढ़ रहे हैं। क्या पढ़ रहे हैं? ए और आ पढ़ रहे हैं। और आर को रा भी तो पढ़ेंगे, जैसे कि डेयर में आप देख रहे हैं डी को डा पढ़ रहे हैं और ए आर ई को हम क्या पढ़ रहे हैं? एयर। क्या पढ़ रहे हैं? एयर। क्योंकि लास्ट वाले ई को नहीं पढ़ते हैं तो उसको हटा दीजिए, उस पर ध्यान मत दीजिए, हम सिर्फ ए आर पे ध्यान देंगे डी के बाद। तो ए आर को हम क्या पढ़ रहे हैं? एयर। ठीक है, इसी तरीके से हेयर
आपने समझ लिया। अब यहाँ पर देखिए ए कहाँ पर पढ़ते हैं, जैसे कि मैंने बताया एक वर्ड छोड़ के अगर ई होगा तो आपको ए को ए पढ़ना है। पर एक और रूल्स होता है कि अगर मान लीजिए दो व्यंजनों के यानी कि कॉन्सोनेंट के बीच में ए होता है तो ए को ए पढ़ा जाता है, जैसे कि बैड हो गया, सैड हो गया, मैट हो गया, कैप हो गया। अब यहाँ पर देखिए बैड में बी है और उसके बीच में ए है, फिर डी
डी के बाद आप देख रहे हैं कुछ नहीं है तो बीच में क्या है? ए है। तो मान लीजिए अगर इसी तरीके से कहीं भी बीच में ए होगा, उसके आगे पीछे कोई मात्रा नहीं होगी, तो आपको ए को ए पढ़ना है, जैसे कि बैड, सैड, मैट, कैब और भी बहुत सारे हैं, आप ध्यान दीजिएगा तो आपको समझ में आ जाएंगे। तो आज की वीडियो कैसी लगी प्लीज़ बताइएगा, अगर अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। Bye bye friends.